गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
मेरे सभी मित्रों को मेरी तरफ से राधे राधे। दोस्तों, शनि ग्रह का रत्न नीलम, नीलम जो है किस मंत्र के द्वारा धारण करना चाहिए, उसके धारण करने का मंत्र क्या है, उसके धारण करने के नियम क्या हैं, जैसे रत्न को किस धातु में धारण करना चाहिए, किस उंगली में धारण करना चाहिए, किस दिन धारण करना चाहिए, किस समय धारण करना चाहिए, वो कौन सी माला होगी जिससे हम शनि ग्रह के मंत्र का जाप करें, वो कितने मंत्रों का हम जाप करेंगे। ये सारे नियम जब हम फॉलो करते हैं, सारे नियमों को जब हम अपनाते हैं, तो इसे कहते हैं कि विधिवत तरीके से रत्न को धारण करना। ऐसा करने पर रत्न के अंदर एक पावर आ जाती है, वही पावर जो है हमको मिलती है। जब वो एनर्जी हमको मिलती है तो क्या होता है, हमारे कार्य उस दिशा में अगर हम कार्य कर रहे हैं जिस रत्न को पहने हैं, तो निश्चित रूप से क्या होता है, रत्न जागृत हो गया और हमको सफलता मिलेगी ही मिलेगी। शनि ग्रह का रत्न नीलम, जिसको हम ब्लू सफायर भी कहते हैं, शनि ग्रह का रत्न धारण करने के लिए, नीलम को धारण करने के लिए सबसे पहले उसको शुद्ध करना चाहिए। नीलम को शुद्ध करने का सबसे अच्छा तरीका थोड़ा कठिन है। आप काली मिट्टी ले आइए, काली मिट्टी में नीलम को आप रख दीजिए, मिट्टी को गीली कर लीजिए, नीलम को उसके बीच में रख दीजिए, ऐसा पेड़ा टाइप बना लीजिए, उसको छोड़ दीजिए आप कुछ दिन के लिए। उसके बाद आप उसको निकालिए, गंगा जल से धोइए। गंगा जल से धोने के पश्चात स्फटिक की माला, स्फटिक की माला से ओम प्राम प्रीम प्रोम सा शनिश्चराय नमः, इस मंत्र को आप नोट कर लीजिए। ओम प्राम प्रीम प्रोम सा शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना है। ये जाप कब करना है? आपने नीलम लिया, नीलम की पहले अंगूठी बनवा ली अपने नाप की। अंगूठी बनवाने के पश्चात अंगूठी को मंदिर में, घर के मंदिर में रख दिया। रखने के पश्चात वहीं बैठकर इस मंत्र का तेईस हजार जप संख्या जब हम पूरी कर लेते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि तेईस हजार जप संख्या हम एक ही बार में करें, उसको हम कुछ दिन में कर लेते हैं। जब तेईस हजार जप संख्या पूरी हो जाएगी तो रत्न जागृत हो जाएगा। उस जागृत होने के पश्चात अब हमें ये देखना है कि एक शुक्ल पक्ष होता और एक कृष्ण पक्ष होता है। तो कृष्ण पक्ष का शनिवार, कृष्ण पक्ष के शनिवार को संध्या काल में आप उस रत्न को धारण कर लीजिए। धारण करने के पश्चात, चूंकि रत्न शनि ग्रह का है और शनि को हम लोग क्या कहते हैं, शनि ग्रह, शनि ग्रह के देवता शनि हो गए, तो शनि को हम लोग कहते हैं दरिद्र नारायण, दरिद्रों के नारायण यानी गरीबों के भगवान। अब रत्न शनि का आएगा तो निश्चित है कि दरिद्र नारायण है, तो दरिद्रों को भी आप प्रसन्न कर लीजिए। अर्थात गरीबों को रत्न धारण करने के पश्चात कुछ ना कुछ आप काली वस्तुओं का दान कीजिए, जैसे लोहा हो सकता है, काला छाता, सरसों का तेल हो सकता है, कोई भी जैसे काली वाली दाल हो सकती है कि मंगौड़ी हो सकती है काली दाल की बनी हुई है, कीलें हो सकती हैं, काली मिर्च, लौंग, कोई भी चीज आप अपनी सुविधा अनुसार किसी गरीब को आप दान कीजिए। ऐसा करने के पश्चात मैं दावे से कह सकता हूं कि वो रत्न आपके साथ बहुत अच्छा काम करेगा और आपको हंड्रेड परसेंट लाभ देगा ही देगा। दोस्तों, हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। आपको हम पहले भी बता चुके हैं कि नीलम को भूल से भी चांदी में धारण नहीं करना है, क्योंकि चांदी चंद्र ग्रह की धातु होती है, नीलम शनि ग्रह का होता है, ये दोनों एक दूसरे के शत्रु होते हैं, तो ये गलती नहीं करना। इस वीडियो को शेयर भी कर लीजिए ताकि इससे और लोगों का भी लाभ हो। अगर आपको अपनी जन्मतिथि नहीं पता है या जन्म समय नहीं पता है और आप अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं या अपने बच्चों की कुंडली बनवाना चाहते हैं, तो हमारे यहाँ चालीस रंगीन पेज, कलर्ड पेज की कुंडली बच्चों की तैयार होती है, जो बच्चों के लिए पूरे जीवन भर काम में आती है। तो आप वो कुंडली बनवा सकते हैं। इसके लिए आप नीचे जो लिखे हुए नंबर हैं उन पर फ़ोन कर सकते हैं और हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अगले वीडियो के लिए फिर हमारे संग बने रहिए। तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद।